हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग तो आदे हूं मैं एक और वीडियो के साथ और काफी अच्छा मोसम हो रहा है बारिश हो रही है लगातार हमारे यहां राजस्तान में इस बार इत्ती अच्छी फिलिंग आ रही है पूरा मोसम ठंडा हो रहा है रात को तो में ठंड लगने लग जाति है तो काफी अच्छा मोसम हो रहा है लगातार बारिश चल रही है तो इस साथ बार मोसम हो रहा है हमारे यहां जैसे कि आपको पता है खुषबू मेरे पास आी हुए होए लिए खुश्बू है मिरे मामा की बेटी , तो यह म眉ँ के साथ आ गे थी , जब मैंने आपको बदाया थी , जिनलों के घर जाना था तो मम्मी को बुलाया था को खुश्बू मम्मी के साथ आ गे थी , तो मम्मी तो वह हो मेरे चले गे , और घुश्बू को कुछ दिन के लिए मैंने रख लिया तो आज खुश्बू को इसके यहां । नाक पे काफी ब्लैक हेड्स हो रहे हैं तो कहर है अधिती कि मेरे इस थोड़े रिमूव करने हैं सांफ करने हैं तो मैंने के चलो करते हैं तेरे तो पहले दिखाती हूँ इसके नाक पे कितने black heads हैं आप तो गाइज ये देखिए इसके nose पे कितने white heads और black heads हैं black थोड़े कम है white बहुत ज़्यादा है और बाल भी हैं छोटे छोटे ये देखिए तो आज इस इनको करते हैं remove और इनको remove करने के लिए मेरे पास है ये उतारती हूँ मैं इनको remove करने के लिए मेरे पास है nose strip तो काफी अच्छी है ये effective है मैं आपको लगा के दिखाऊंगे इसमें four strips आती है और white or black heads के लिए तो actual में बहुत बढ़िया है ये दिखात तो ये वाली है मेरे पास nose strip देखिए nose strip plus BHA serum है with green apple extract इसमें जो एक्ट्रेक्ट है वो green apple का है four strips इसमें आई है with bamboo charcoal विच hazel extract and aloe vera help to remove black heads white heads excess oil deep clean pores स्किन को मॉस्चराइज करती है और वी बाकी तो मैंने यूज कर ली थी इसका एक lotion आता है जो हमें पहले लगाना होता है नाग पे और इसमें है strip तो मैं दिखाती हूं तो ये वाली strip है इसमें देखिए तो चलिए इनका यूज करते हैं मैंने करते हैं मैंने ये strips आपको दिखाई और चलिए अब यूज करते हैं खुश्बू के नाग पे तो काफी अच्छा रिजल्ट होगा देखते हैं आपको भी दिखाती हूं मैं इस मैंने ले लिया है ए इसके नाग को थोड़ा क्लीन करेंगे अगर ये नोज भी निकाल दे तो सही रहेगा निकलती है तो तो पहले इसको एकदम पानी से क्लीन कर लेंगे तो ये हैस्ट्रिप हमारे पास इसको हम इस जो तिल्म से आई है इसको रिमूव करेंगे और इसका जो ये पार्ट है ग्लोशी साइड इसको हम थोड़ा पानी लगाएंगे इस साइड अब हम इसे नाग पर कुछी इस तरह से लगा देंगे तो देखिए कुछी इस तरह से मैंने ये स्ट्रिप इसके नोज पर लगा दी है और अब हमें इसको दस से पंदरा मिनिट के लिए छोड़ देना है फिर देखते हैं आपको दिखाती हूं कितना अच्छा रिजल्ट आता इसका सारे ब्लेक हैट्स वाइट हैट्स सारी रिमूव हो जाएंगे इससे तो गाइज इस स्ट्रिप लगाए हुए हमें करते हैं इसससे रिमूव करते हैं हुआ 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 नहीं है तो गाइज यह देखिए कितने वाइट हैड़िए रिमूब हो गए हैं खुश्बू के नाग से यह देखिए तो जैसे कि आपने देखा कि किते वाइट हैड्स रिमूव हो गए हैं तो अब हम ये लोशन लगाएंगे उसके नाख पे ताकि जो पोर्स ओपन हो गए हैं वो थोड़े जैल से कवर हो जाएं कि धूल मिट्टी जादा ना जाएं दोबारा से वाइट हैड्स ना बने तो आपको ये मेरी वीडियो पसंद आएगी और ये नोज स्ट्रिप तो अगर पसंद आती है तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दें कॉमेंट जरूर कीजिएगा कॉमें बताएगा कि ये वाला जो है नोज स्ट्रिप तो आपको कैसा लगा और मेरी वीडियो कैसे लगती है तो प्लीज सब्सक्राइब कर देजिए ठेंक यू मिलते हैं जल्दी ही नई वीडियो के साथ बाई